हेलो दोस्तों, क्या आपको भी snapchat के अंदर जो भी snapchat के मैसेज को अभी तक डिलीट कर दिए हैं उसको वापस लाना चाहते हो या तो फिर देखना चाहते हो तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिए। इसी वीडियो में मैंने आपको बताया है कि कैसे आप लोग snapchat के सारे डिलीटेड मैसेज को वापस ला सकते हो, फ़ोटोज़ को, वीडियोस को, मैसेज को, सारे इन्फॉर्मेशन आप वापस ला सकते हो। तो वो कैसे लाएंगे उसके लिए आपको snapchat को ओपन कर लेना है। snapchat को ओपन करने से पहले snapchat को प्ले स्टोर से अपडेट कर लीजिए। तो चलिए हम लोग snapchat को ओपन कर लेते हैं। snapchat को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड कॉर्नर में ये जो थ्री लाइन दिख रही है आपको, ये वाला ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको snapchat के सेटिंग में आ जाना है। तो ये सेटिंग वाला ऑप्शन है, उस पर आपको क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको माई डेटा करके एक ऑप्शन मिल जाएगा, ये वाला, उस पर आपको क्लिक करना है। अभी दोस्तों ये डायरेक्ट लोडिंग हो रहा है क्योंकि यहाँ पर मैंने ऑलरेडी यूज़र नेम और पासवर्ड डाल दिया है। लेकिन जैसे ही आप माई डेटा पर क्लिक करोगे तो वहाँ पर आपको पूछा जाएगा आपका snapchat का यूज़र नेम। तो आपको सबसे पहले snapchat का यूज़र नेम डाल देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है तो वहाँ पर आपको snapchat का पासवर्ड पूछा जाएगा। तो वहाँ पर आपका जो भी snapchat का पासवर्ड है वो डाल देना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको चैट हिस्ट्री चाहिए, स्नैप हिस्ट्री, चैट हिस्ट्री, तो यहाँ पर ये वाला जो ऑप्शन है उस पर टिक कर देना है, बाकी सारे ऑप्शन पर अनटिक कर देना है। तो सिर्फ आपकी जो भी snapchat की चैट हिस्ट्री है वो सब डाउनलोड हो जाएगी। तो यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अभी आपको यहाँ पर पूछा जाएगा कि आपको रेंज यानी कि डेट रेंज, यानी कि आपको जो भी डेटा चाहिए वो कौन सी डेट से कौन सी डेट तक का चाहिए। तो यहाँ पर मैंने पूरे साल का डेटा यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है। सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पर आपको कैलेंडर पर क्लिक करना है और यहाँ से डेट सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बता दूँ आपको क्या करना है। आपको ईमेल एड्रेस देख लेना है, कंफर्म कर लेना है। यहाँ पर एडिट भी हो सकता है तो एडिट भी कर सकते हो। उसके बाद आपको सबमिट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपका snapchat का जो भी चैट हिस्ट्री है वो सब कुछ वापस आ जाएगा, रिकवर हो जाएगा। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को भूले बिना लाइक, दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलता हमारे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।